आज हम बिना भिंगुवए हुए इंस्टाइट इडली बनाने का तरीखा देखेंगे इसके लिए हमने वन बॉल उड़त दल लिया हुआ है उड़त दल को हमने दो से तीन बार अच्छे से दो के वाटर क्लियर होने तक धोना है और उसको फार हैं हम ग्रैंड कर लेंगे यहाँ पर मैंने ड्राइ स्पाइस जिसमें हम लोग पीशते हैं वो जार लिया हुआ है उसमें हमने थोड़ा उड़त दल लिया है और उसमें वन टेस्पून मेथी डाला है अब हम इसको ड्राइ ग्रैंड करेंगे बिना पानी आट की हुए उड़त दल अच्छे से छोटे छोटे तुकडे होने के बाद उसमें हम वाटर आट करेंगे और फिर अगेइन उसे हम ग्रैंड कर लेंगे ग्रेंड करने के बाद हम उसको दूसरे बोल में ट्रांसर कर लेंगे और बचे हुए उड़त दाल से भी ऐसे ही सेम प्रॉसेस हम रिपिट करेंगे सबी उड़त दाल पीसने के बाद हम वेट ग्रेंडर लेंगे उसमें थोड़ा पानी एड़ करने के बाद जो भी हमने उड़त दल को पीस कर रखा हुआ है मिकसर में हम उसको एड़ कर लेंगे एड़ करने के बाद उसमें पानी एड़ करके हम उसको पिसने के लिए छोड़ देंगे आप हम एक बॉल उड़त डाल के लिए दो बॉल इडली रवा लेंगे उसको अच्छे से निचोड़के रख लेंगे अब देखीं सिर्फ 10 मिनेट में कितना अच्छा अच्छा सा हमारा उड़त डाल पिश चुका है कितना पलफ्य और कितना सहरा बन चुका है पिश के अब हम इसको इडली राव में एड़ कर लेंगे इसमें थोड़ा सॉल्ट एड़ कर लेंगे जितना आपको चाहिए आप उतने एड़ कर सकते हैं एड़ करने के बाद हम जैसे नॉर्मल इडली इसको स्ट्रीम करते हैं उसी तरह हम इसको भी स्ट्रीम कर लेंगे देखे कितने अच्छे से प्लफी प्लफी और सौफ्ट इडली बनकर रेडी हो गए हैं वो भी इंस्टेंटली जब कभी भी हम बिजी रहते हैं तो उडदल भीगाने की बात दिमाग से निकल जाती है तो उस टाइम हम इसी तरीके से इडली बैटर प्रिपेर करके रख सकते ह आप भी ट्राइ कीजिएगा बहुत ही आसानी और जल्दी से बन जाता है देखिए एक बोल से हमने कितना बैटर रेडी करके रख लिया आप भी इस एडिया को ट्राइ कीजिएगा तैंक्स फर वाशिंग